हर व्यक्ति को, चाहे वो यंग हो चाहे वो ओल्ड हो, किसी ना किसी चीज़ का स्ट्रेस है, तो stress management is very important.
मानव शरीर ईश्वर ने ऐसा बनाया है कि उसमें आप जैसा आप चाहो वैसा अपने आप को ढाल सकते हो।
धूम्रपान छोड़ो, जिंदगी बचाओ। जंक फूड छोड़ो, जिंदगी बचाओ।
World Hypertension day 2005 में इसकी शुरुआत हुई थी और 2006 से 17 मई को ये हर साल मनाया जा रहा है। आखिर ये है क्या, क्यों इसे मनाया जाता है, क्या कारण है, आखिर आखिर World Hypertension day मनाया क्यों जा रहा है, क्या इसका कारण है, जानेंगे हम। सर, World Hypertension day है, आप मनाया जा रहा है, आप इसको लेकर के रैली निकाल रहे हैं, आखिर बेसिक है क्या World Hypertension day?
World hypertension day हर साल जैसे कि आपने बताया मनाया जाता है। इसका मेन उद्देश्य है कि हाइपरटेंशन के कंट्रोल के लिए आम जनता में जागरूकता और अवेयरनेस का अवेयरनेस करना, ताकि आम जन अपने ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखे और आगे आने वाली बीमारियों से जो है वो बचा जा सके। So basically it is a preventive measure जिससे हम आगे अपनी ज़िंदगी को अच्छा बना सकते हैं और आगे आने वाली कॉम्प्लिकेशन से बता, बचा जा सक, बचा जा सकता है।
हम बात करें ब्लड प्रेशर की, तो ब्लड प्रेशर अमूमन कितना होता है जब सामान्य रहता है? अगर कम या ज़्यादा ज़्यादा की बात करें तो ज़्यादा कितना होता है तब एक टेंशन की बात होती है और कम कितना होता है तब टेंशन की बात होती है।
बेसिकली आम जन में ये धारणा है कि एज प्लस हंड्रेड ये ब्लड प्रेशर होना चाहिए, बट ऐसा नहीं है। तो अगर कोई व्यक्ति सत्तर साल का या अस्सी साल का है और उसका ब्लड प्रेशर 170 180 है तो डेफिनेटली वो ज़्यादा है। तो अगर मैं नॉर्मल ब्लड प्रेशर के लेवल की बात करूं तो 120 130 तक सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर और मैक्सिमम अप टू 140 तक हम उसको नॉर्मल कंसीडर कर सकते हैं। बट अगर किसी का ब्लड प्रेशर मोर देन 140 जाता है सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर, तो डेफिनेटली हम उसे हाइपरटेंशन की कैटेगरी में मानते हैं और उसे अपनी लाइफस्टाइल को, मेडिसिन्स को और डॉक्टर्स को कंसल्ट करना चाहिए और अपने ब्लड प्रेशर का ध्यान रखना चाहिए।
ब्लड प्रेशर अगर कम रखना है या फिर लेवल पे रखना है तो क्या-क्या चीज़ों को अपनाना चाहिए जिससे कि वो ब्लड, उनका जो प्रेशर है वो एक इक्वल लेवल पे बना रहे?
ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है फिजिकल एक्सरसाइज, खाने पीने का ध्यान रखना, जिसमें कि less salt intake, less junk food, less fat. उसके साथ में अपन योगा, मेडिटेशन ये सारा अपनी रूटीन लाइफ में इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं। साथ में ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए आ, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है स्ट्रेस फ्री एनवायरनमेंट।
हम्म।
जैसे आजकल हमें पता है कि हर व्यक्ति को, चाहे वो यंग हो चाहे वो ओल्ड हो, किसी ना किसी चीज़ का स्ट्रेस है, तो stress management is very Important factor to control your blood pressure. तो ये कुछ प्रिवेंटिव और बेसिक चीज़ें हैं जिसको हम इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं। साथ में अगर किसी व्यक्ति को पता है कि मुझे ब्लड प्रेशर है तो रेगुलर अपना बीपी मॉनिटर करें और ब्लड प्रेशर की जो मेडिसिन है उसको नियमित रूप से लें। ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ें हैं।
अगर ब्लड प्रेशर को इसे हम बात बोलते हैं कि कुछ चीज़ें होती हैं जो नहीं खानी चाहिए ब्लड प्रेशर के अंदर, वो क्या ऐसी चीज़ें हैं आम जनता में कि ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए वो इन चीज़ों का सेवन है वो ना करें?
विशेष तौर पे इसमें जंक फूड नहीं खाना चाहिए, तली हुई चीज़ों को अवॉइड करना चाहिए, साथ में चिकनाई नहीं खानी चाहिए और साथ ही ये नमक की मात्रा कम रखी जाए।
ठीक है, अगर लोगों का होता है कि टेस्ट लोगों की ज़ुबान पे काफ़ी ज़्यादा रहता है, नमक की जैसे आपने बात करी, अगर नमक कौन सा नमक होता है जो ब्लड प्रेशर अगर खाते भी हैं वो नुकसान भी ना करे और एक लिमिटेशन उनकी बनी भी रहे?
देखो नमक नमक है, जिस तरह से कहते हैं ना जहर जहर है, उसमें कोई बहुत ज़्यादा अंतर नहीं पड़ता।
हम्म।
ये तो लोगों ने अपने टेस्ट के लिए, अपनी आदत के लिए और परिवार घर से बचने के लिए इस तरह के बहाने निकालते हैं कि इस नमक से बीपी नहीं बढ़ेगा, इससे ये हो जाएगा। ऐसा कतई नहीं है, क्योंकि नमक नमक है, उससे बढ़ता ही है। रही टेस्ट की बात तो वो ऐसा है कि जैसा आदमी अपने मन को बना लेता है, स्वभाव को बना लेता है, उस तरह से जिया जा सकता है, कतई दिक्कत नहीं है। अगर एक आदमी बिना नमक की रोटी खाने लगता है, उसको पाँच से सात दिन तक ऐसे अनकम्फर्ट जोन लगता है, लेकिन उसके बाद उसको नमक वाली रोटी बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। मानव शरीर ईश्वर ने ऐसा बनाया है कि उसमें आप जैसा आप चाहो वैसा अपने आप को ढाल सकते हो और वैसा आप रह सकते हो।
ठीक है, अगर ब्लड प्रेशर को किसी को कंट्रोल करना है तो क्या एक मेन ऐसी चीज़ें हैं वो उनको अपनानी चाहिए?
मेन सबसे बड़ा है कि योगा कीजिए आप, व्यायाम कीजिए और वॉक कीजिए, ये सबसे बड़ा इसका फैक्टर है जो इसको कंट्रोल रखा जा रखा जा सकता है।
ठीक है, व्यायाम, योग और नमक कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिन्होंने बताई डॉक्टर ने कि अगर ब्लड प्रेशर को आपको कंट्रोल रखना है तो ये चीज़ें आपको अपना।